जी, नमस्ते, नमस्ते तारविया, सभी को नमस्ते, सभी को हिंदी सत्र में स्वागत है, सभी का, हम लोग exercise two कर रहे हैं, अभ्यास दो, जिसमें के हम अपने द्वारा, चैतन्य द्वारा, शरीर को देख रहे हैं, और अपने साथ जो शरीर का आदान प्रदान है, उस पर ध्य द्यान दे रहे हैं, और धीरे-धीरे आगे की steps में हम देखेंगे, कि हम इस सब के साथ बाहर भी ध्यान दे सकते हैं, तो very quickly मैं steps को दोहरा देते हैं, और उसके बाद हम जो ग्रहकारे था, उसका observation आपका ले लेंगे, तो step one में हमने देखा, कि मैं हूँ, मुझे मालूम होता है कि मैं हूँ, क्योंकि मेरे अंदर जो कल्पना शीरता चल रही है, उसमें जो क्रियाएं हैं, इच्छा, विचार, आशा, ये सब को मैं देख पाती हूँ, और मुझे दिखता है कि मैं हूँ, शरीर भी है, ये भी दिखाएं के दिता है, ये कैसे दिखाएं दिता है, क्योंकि शरीर में सम्वेरना है, मैं सम्वेरना को पढ़ती हूँ, और उससे फिर मुझे मालूम होता है कि शरीर भी है, स्टेप टू में हम ये देख रहे थे कि ये जो अलग-अलग वास्तविक्ता हैं मैं हूँ और शरीर है इन दोनों के बीच में कुछ आदान-प्रदान हो रहा है मैंने शरीर को कुछ संकेत दिया ये मतलब एक सूचना है तो इसमें मैंने शरीर को कुछ कहा अगर मुझे कुछ शरीर से काम लेना है या बाहर का कुछ मुझे मालूम करना है तो उसके accordingly मैं शरीर को कुछ संकेत देती हूँ ये संकेत एक सूचना है इसी तरह शरीर में बहुत सी संबेदनाइं उठ रही है बहुत से चीजें चल रही है खाने का पाचन हो रहा है फ्लट सर्कुलेशन हो रहा है दिल की धड़कन चल रही है ये सब संबेदनाइं है मैं कोई संबेदना पढ़ती हूँ ये संबेदना पढ़ना भी एक सूचना है तो मैं कुछ संकेत देती हूँ शरीर को वो एक सूचना है मैं कोई संबेदना पढ़ती हूँ शरीर में वो भी एक सूचना है तो ये जो आदान प्रदान है मेरे बीच और शरीर के बीच ये केवल एक सूचना का आदान प्रदान है इसमें कुछ भी फिजिकल या फिजियो केमिकल या भौतिक रसायनिक नहीं ट्रांसफर हो रहा है, सिरफ सूचना का आदान प्रदान है, information. स्टेप तीन में हम ये बहुत important question पूछ रहते, कि ये जो आदान प्रदान हो रहा है मेरे और शरीर के बीच, इसका निर्ने कौन ले रहा है, मैं ले रही हूँ या शरीर ले रहा है, फिर हमने देखा कि मैं ही इसका निर्ने लेती हूँ, मैं डिसाइड करती हूँ मुझे क्या संकेत देना है शरीर को और कब देना है, मैं डिसाइड करती हूँ कि कौन सी समवेदना मुझे पढ़नी है शरीर में और कौन सी नहीं पढ़नी है, और ये लिखा पढ़ी करने के बाद मेरे अंदर कुछ चलता है, मतलब मैंने कुई समवेदना पढ़ी और फिर मेरे अंदर कुछ चला, मेरे कलपना शीलता में कुछ इसके कारण कुछ चला, मैंने उसको कुछ अर्थ दिया और उसके basis पे मैंने कुछ निर्नय लिया, जिसके वज़े से फिर मैंने आगे फिर शरीर को संकेत दिया, तो ये सब process में निर्नय मेरा ही है, शरीर को मैं एक साधन के तरह यूज़ कर रही हूँ तो इसमें मैं ही दृष्टा मैं ही देखने वाली शरीर को देखना शरीर के पर ध्यान देना जो भी बाहर का भी देखना है वो मैं ही देख रही हूँ मेरा निर्ले है अगर मैं आखों किसी से भी देख रहे हूं तो आखें शरीर का एक भाग है जिनके माध्यम से मैं देख रहे हूं आखें अपने आप तो नहीं देख रहे हैं शरीर दिखता है चल रहा है शरीर अपने आप नहीं चलता मैंने संकेत दिया इसलिए चलता है ऐसा तो दृष्टा मैं देखने वाली मैं करता भी मैं मैं संकेत देती हूं मैं निर्ने लेती हूं संकेत देने का फिर संकेत देती हूं उसके बाद शरीर करता है जैसा मैंने कहा तो मैं करता और मैं ही भोगता ये सब आदान प्रदान के बीच में, अगर हमारा ध्यान अपनी कल्पना शीलता की ओर जाए, तो हमें ये दिखेगा कि हम दिन भर में कितनी बार सुखी दुखी होते रहते हैं, अभी जो English session में बात हो रही थी, कुछ हुआ, हमारे पडोसी ने कुछ किया, हम दुखी हो गए ऐसे करके हम देखेंगे कि ये जो सुख दुख है, इसको मैं भोगती हूँ, तो ये हम step 3 में देख रहे थे, step 4 में हमारा ध्यान हम थोड़ा बारीकी से देखने का प्रयास कर रहे थे, कि ये जो समवेदनाए हैं शरीर में, जब मैं किसी भी एक समवेदना को पढ़ती मैं अपने आप से पूछों कि क्या मैं समवेदना हूँ, क्या मैं समवेदना में हूँ या क्या मैं समवेदना से अलग हूँ, इसको अगर हम ध्यान से करते हैं तो हमें दिखेगा कि मैं और शरीर तो अलग वास्तविकताए हैं, मैं शरीर में नहीं हूँ, मैं शरीर से भिन हुँ और मैं जहां हूँ, वहां से शरीर के किसी भी भाग की समवेदना को पढ़ पाती हूँ, निरने पूरबर, यह हमने step four में देखा, और फिर step five में हम देख रहे थे, कि जब हम शरीर में हो रहे ही समवेदनाओं में से किसी समवेदना पर हमारा ध्यान जाता है, तो हम ये भी देख पाते हैं कि ये समवेदना का स्त्रोत क्या है और हमने चार औरिजिन्स की बात करी थी दो बाहर से तो जो दो बाहर से औरिजिन है वो ये है कि अगर किसी के साथ कुछ वेवार हुआ एक और मनश के साथ हमारे विवाहार में किसी ने कुछ कहा या कुछ, ना, हाथ से सिपरश किया मेरे शरीर पर, इस टाइप का कुछ हुआ तो उसके प्रभाव से शरीर में कुछ सम्वेधना हुई उसको मैं पड़ पाते हूं तो ये दूसरे के साथ विवाहार जो हुआ वहां से ये origin हुआ सम्वेदना का ये एक source हुआ फिर और एक source बाहर का ये था कि अब मनुश्य involved नहीं है तो भी बाहर कुछ बहुत एक रसाने घटना घट रही है सर्दी है, गर्मी है बारिश का मौसम है ऐसा कुछ है या कोई वस्तू है उसकी गंद आ रही है या इस टाइप का कुछ है तो उससे उसके प्रभाव से शरीर पर कोई प्रभाव पढ़ा और उससे कुछ सम्वेदना उठी जिसको मैं पढ़ पाती हूँ तो ये दो sources बाहर से आए फिर एक source हो सकता है जो शरीर के अंदर ही है बाहर से इतना कुछ लेना देना लिए जैसे के शरीर में कुछ नपाचन चल रहा है या सांस चल रही है या दिल की धड़कन है मैं जब चाहूं उस समय अगर मैं ध्यान दूँ तो मैं उस सम्वेदना को भी पढ़ सकती हूँ जैसे के अभी अगर आप सब ध्यान दें अपना ध्यान हाट की तरफ ले जाएं लेफ्ट साइड अफ दो बॉड़ी अगर आप बिना अपना हाथ वहां रखे ध्यान दें तो भी शायद आपको सुनाई पढ़ेगा कि दिल की धड़कन चल रही है इसी तरह बहुत सारी सम्वेदना हैं शरीर में जिस पर हमारा ध्यान ना जाए लेकिन अगर हम निर्ने करें और उस पर ध्यान दें तो हम वो सम्वेदना को पढ़ पाते हैं ये एक सोर्स हो गया जो शरीर के अंदर ही जो चीजें चल रही हैं उसके कारण हुआ फिर एक फोर्ट सोर्स जो है वो ये हो सकता है कि हमारे अंदर कुछ चल रहा है हमारी कलपना शीलता में कुछ चल रहा है और उसके कारण उसके प्रभाव से शरीर में कोई सम्वेदना उठी जैसा कि कल भी बात हो रही थी हमारे में भै का भाव हुआ जब भै का भाव हुआ तो उसके प्रभाव से हो सकता है हमारे को शरीर के उपर पसीने आने लगे वो सम्वेदना को मैंने पढ़ा या मेरे अंदर इरिटेशन हुआ विरोत का भाव उठा गुस्सा आया उसके कारण उसके प्रभाव से चरीर में कोई सम्वेदना उठी जैसे के हाथ का हिलना ट्रेमर की कामपना या आवाज लडखडाना इस टाइप का कुछ हो सकता है तो ये सब बाते हम कल कर रहे थे इसी को लेकर हमने कल का अभ्यास भी रखा था अगर हम अभ्यास को दिखा देंगे तो अच्छा रहेगा आज याने कल दिन भर में रिक्षन करना था कि जब आप दूसरे मानव के साथ बातचीत करते हैं तो क्या हो रहा है देखें कि दूसरे मनुश्य के वेवहार का आपके शरीर पर कैसा प्रभाव पड़ता है अभी हम सिर्फ शरीर की बात कर रहे है तो दूसरा कुछ कह रहा है उसके कारण शरीर पर क्या प्रभाव पड़ रहा है और इसको हम ध्यान से देखेंगे तो हम वो शरीर में जो समवेदना उठ रही है उसको शायद पढ़ पाएं हर समवेदना हम पढ़ पाएंगे अभी इस समय ऐसा जरूरी नहीं है हो सकता है हमारी इतनी तैयारी ना हो लेकिन इस पर अप्लीस्ट हमारा ध्यान जाए इस पर ध्यान दें कि जब आप समवेदना को पढ़ने पढ़ते हैं या नहीं पढ़ते हैं इसका चैन आप कैसे करते हैं आपने निर्ने लिया किसी बेसिस पर लिया उस पर थुड़ा ध्यान जाए फिर जब आप समवेदना का आस्वादन करते हैं तो आप उसे कुछ अर्थ देते हैं यह जो अर्थ है यह अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग हो सकता है बहले ही व्यभार एक जैसा हो इस पर भी थुड़ा ध्यान जाए अभी इतना ही इस इन सब को नोट करें यह बात हूँ जो तो अगर आप अपने observations रखना चाहेंगे यह exercise हम कर पाए तो हम इसकी बात कर सकते हैं भी बमता बत्तरा जी आप कुछ कहना चाहरें एक शायद English session से ही हाथ raised था और कोई अगर यह जो homework था इसको कर पाए या इसमें कुछ प्रशन है तो इसकी बात हम कर सकते हैं जी थी कल जसे मेरी बात हुई थी मैंने पहले सोच रही थी कि जैसे मैं इसको देख रही हूं न सोच रही हूं ऐसा एसा फिर आपने बताया कि यह तो कल पना शीलता है फिर मैंने कल जैसे आप वली बात मैंने खुछ से अपना दिमाग कुछ नहीं चलाआ कुछ नहीं सोचा मैंने कुछ भी तो विए गटना घटी जिसके वैसे बहुत जोश से जो जो से रोए जा रहा है जिबकि मेरी उससे directly कोई बात नहीं हुई बट वो सबको जाके बोल रहे हैं मेरे को उसने ये कहा उसने ये कहा मतलब जैसे जूट बात जैसे होती है और लेकिन मुझे ना पहले अगर ऐसे को बात होती है तो मेरा reactions होते थे बट इस बार मेरे को reactions नहीं थे मैं अपने आपको देख रहे थी कि ऐसा हुआ तो कैसे हुआ लेकिन जैसे मैं अपनी सम्वेधना उनको भी पढ़ रही थी मैं देख रही थी मैं अंदर से ना गभरा भी रही थी अंदर से मुझे अपने में क्या सम्वेधना पढ़ी मैंने अपने में अंदर से मुझे घवराट सी हो रही थी यह सम्वेधना है अंदर में देख रही थी क्या मैंने कुछ कहा था मैं अपने आपको पढ़ने की कोशिश कर रही थी एक मिनिटू तार अदानी जो देखे हम ये बात कर रहे हैं पहली बात तो किसी ने कुछ वहवार किया उससे हमारे शरीर पर पहले तो सबसे पहले क्या होगा इसमें अभी गबरात पर मन जाएए किसी ने कुछ अब उसे उसने कुछ कहा वो जो आवाज थी जो द्वनी थी व मेरे कानों में, मेरे शरीर के कानों में उससे कुछ प्रभाव उठा, उससे शरीर में कोई समवेदना उठी, sensation, हम जब समवेदना बोल रहे हैं, हम sensation की बात कर रहे हैं, ठीक है, तो शरीर में कोई समवेदना उठी, उस पर हमारा ध्यान जाए, ठीक है न, मेरे अंदर जो चल मेरी कल्पनाशीलता चल रही है वो एक अलग चीज है इसको थोड़ा अलग HOLG करके देखने की बाद है हुई दिवी जैसे मुस्में हुआ grad si ह podia तो मैंने देखा में जो 지ami मैंने तो कुछ नहीं पिर मैं क्यों हो रही हु मैंने तो कुछ कहा तो देखा बट मुझे लगा मैंने तो इसको कुछ कहा ही नहीं। यह अपनी आप यह मतलब दूसरी गटना को उसकी क्योंकि उसकी कमी मिली थी तो वो अपनी कमियों को चुपाने के लिए उसकी रियक्शन सा रहे थे ताकि मैं पहले से यह रियक्शन दू ताकि लोग सोचेंगे कि मेरी कमी ही थी अभी यह सब तो स्पेकुलेशन है है ना हम यह सब जानते तो नहीं है हम अपने अंदर यह चला रहे हैं कि ऐसा हो सकता है है ना हम जानते तो नहीं है ना उस बात को ये अर्थ हम दे रहे हैं ये बात आगे और डिटेल में होगी अभी तो फिलहाल ये बात हो रही है कि किसी ने कुछ कहा उसका कुछ प्रभाव मेरे शरीर पर पढ़ा और मैं उस सम्वेदना को पढ़ूं जो इस घटा के रहत हुई गवराट में गवराट को देख पा रही थ गवराट समझना में नहीं जाएगी मैं इसको नहीं समझ पा रही है या आप मेरे में हो रही है शरीर में ही हो रही थी इसको और थोड़े कुछ से देखिए शरीर घबरा रहा है या मैं घबरा रही है घबरा तो मैं ही रही हूँ यह तो मुझमें चल रहा है ना मुझमें कुछ चल रहा है कुछ विचार कुछ भाव चल रहा है जिसके कारण मुझे घबराट हो रही है लेकिन किसी और के व्यवहार से बोलने से या जो भी हुआ उस उससे कुछ शरीर पर प्रभाव पढ़ रहा है, उससे कुछ समवेदना उठ रही है शरीर में, समवेदना शरीर में है उसको जब मैं कुछ अर्च देती हूँ, उस समवेदना को पढ़ती हूँ, सबसे पहले तो पढ़ना पढ़ेगा ना, कभी-कभी तो हम पढ़ते ही नहीं किसी ने कुछ कह दिया हम सड़क पे चल रहे हैं, किसी ने जोर से चिला दिया, बट हमारा ध्यान कहीं और है, हम फोन पर बात कर रहे हैं, और हम बहुत खुशी-खुशी किसी से बात कर रहे हैं, हमने उस तरफ ध्यानी नहीं दिया, किसी ने चिलाया, उस समय भी वो इतना उठी लेकिन मैंने उस पर ध्यान नहीं दिया तो मुझे पता ही नहीं यह हुआ होता है ना इसे कभी-कभी हम चौंक से जाते हैं कभी ऐसे होता था एक दम से चानग क्या हुआ तो अगर हमने ध्यान ही नहीं दिया तो अजी होता है तो सबसे पहले तो इसको देखें कि मैं निर्ने पूरवक कोई भी सम्वेदना को पढ़ती हूं या नहीं पढ़ती हूं मेरा निर्न अगर यह है जैसे कि मैं बात कर रही हूँ आवाज आप तक आपके कानों तक पहुंच रही है उससे कानों में कोई सम्वेदना उठ रही है उस सम्वेदना को आप पढ़ रहे हैं फिर मैं क्या बोल रही हूँ यह अर्थ तो आप दे रहे हैं अगर मैं कोई और भ तो अर्थ हम देते हैं और उसके कारण कुछ हमारे अंदर भावविचार चलते हैं वो आगे देखेंगे लेकिन अभी यही बात हो रही है कि समवेदनाएं उठती है अब मैं बात कर रही हूं वो समवेदना आप तक पहुंच रही है शरीर तक उसका प्रभाव पढ़ रहा है और उसमें शरीर में खुद समवेदना उठ रही है जिसको आप पढ़ रहे हैं उसको ताड़ ताड़ करके देखेंगे तो अब जब मैं बात करे हूं इसी टाइम जहां मैं बैटी हूं वहां चिडियां बोल रही हैं कोई गाड़ी जा रही है जहां आप बैटे हैं वहां भी कुछ-कुछ हो रहा होगा बाहर इन सब से कुछ प्रभाव पढ़ रहा है आपके शरीर पे शरीर में कुछ समवेदना है तो उठ रही हैं लेकिन आप निर्ने पूर्वक जो मैं कह रही हूं उस पर ध्यान दे रहे हैं वह वाली स अब बढ़ रहे हैं बागी सब पर आपका ध्यान शायर ना जाए नहीं है कि नहीं है ठीक है यह nuggets को मैं ऐसे समझो कि ऐसे कुछ बहुत जोर से कुछ हुआ मुझे ऐकदम से मेर्घ्रसे गिल धटकता है उसको मैंने पढ़ा, मैंने इसको एकदर मेरा ध्यान किया उदर, और फिर मैंने उसको को जहे, उसको मैं मानूंगी कि ये सम्वेधना है? बिलकुर, शरीर में कुछ चल रहा है, उस पर आपका ध्यान गया, ये सम्वेधना है, अब इसका स्त्रोत क्या है, ये कहां से उठा, जिना उस पर भी हम ध्यान दें धीरे धीरे ठीक है यह जी इसको थोड़ा थांकि डी इसे आपने बिदी को कहा जो हो रही है मन में हो रही है मतलब हम मैं में हो रही है तो दिदी जो डर डर की जो यह फीलिंग है यह भी तो मैं में ही हो रही है न यह शरीर में नहीं हो रही है तो दिदी ऐसे कैसे डिफरेंश जैसे ही जो फीलिंग होती तो फिर खुशी की भी जो फीलिंग होती है वो भी मैं में होती है शरीर में नहीं होती है एक बात है तो जो सारी feelings जो होती है वो सारी मैं में होती है शरीर में नहीं होती यह तो हम बात करी रहे ना शुरुवात से exercise one में यह सब बाती हुई थी ना तीथी जब ध्यान देते हैं तो पहले feelings दिखती है कि यह सब चीजे हो रही है और वो न हम मतलब शरीर से उसको connect कर लेते कि शरीर से शरीर में हो रही है, यह हमारे शरीर में यही दो चीजे mix हो जाती है नशच्मारी Incorporation कि शरीर में क्या हो रहा है वो हम निर्ने पूर्वक पढ़ रहे हैं अगर ऐसा था कि मैं वही हूँ या मैं उससे जुड़ी हूँ तो हर समवेदना को मैं पढ़ती लेकिन ऐसा नहीं है हम कुछ समवेदना पढ़ते हैं कुछ पर हमारा दियानी नहीं जाता क्योंकि हम समवेदना पढ़ने के लिए मजबूर नहीं है यह हमारी चॉइस है हमारा निर्ने है इसको थोड़ा ध्यान देके देखें बारीकी से ठीक है? यही मैंने देखा कि हम समवेदना सारी नहीं पढ़ते हैं इसलिए सारी गरबढ़ होती है क्योंकि बहुत सारी पढ़ते हैं नहीं पढ़ते हैं नहीं पढ़ते हैं हमें नहीं समझ आती ध्यान नहीं बनावा रहता है तो इसलिए फिर क्या होता है कि सारी गरबढ़ कल एक्चली मैंने यह एक्सरसाइज की तो मेरा पहले ये ध्यान गया कि मुझे बहुत डर लग रहा है तो मैंने ये देखा पहले तो मुझे ये नहीं समझ में आया कि ये शरीर में हो रहा है कि मुझे में हो रहा है मुझे ये ही लगा कि ये शरीर में हो रहा है तो इसका कुछ, मैं एक्टिविटी तो कुछ कर नहीं रही हूँ, बस मेरा ध्यान बना है, वो तो जब एक्टिविटी तब होगी, जब मैं कुछ सूचना दूंगी अपने शरीर को, कि अगर ये डर लग रहा है, तो इसके लिए अब क्या करना है, वो मेरे सूचना के उपर कारे करेगा, फिर मैंने ध्यान दिया कि इसका स्प्रोथ क्या है, कहां से ये उत्पन लिए, तो मुझे वो दिखा नहीं, मुझे नहीं समझाया, फिर मैंने अपनी दिबी से बात की, तो अभी जो चल रहा है, मैंने सब उन्हें बताया, तो जब उन्हें सब बताया, तो मै से यह दिखा कि जो बहुत सारी संवेदना है जो पहले से जो उठी वी थी जो भावना है जो पहले से दबी वी थी वो वोल्ड करके रखा था संवेदना और भाव इन दोनों चीज़ों को थोड़ा अलग करके बात करेंगे नहीं तो फिर वो मिक्सप हो जाता है कि यही तो हो रहा है ना मुझे यहीं नहीं समझा रहा है कि यह मतलब संवेदना कौन से हो गए और भाव से हो गए ऐसा क्या हुआ जो वो डर एकदम से चला गया और मैं एकदम से आराम में आ गई आपने बोलते समय कुछ पहले कुछ और अर्थ दिया हो बाद में शायद कुछ और अर्थ दिया हो तो आप आराम में आ गए वो धीरे धीरे समझ में आएगा धीरे धीरे दिखेगा अभी ये नई नई प्रक्रिया है जैसे जैसे हम ध्यान अपने उपर बनाए रखेंगे शर तो अपने आपको आपको देखना पड़ेगा वेंचुली क्या हुआ क्यों वो डर आपको लगा के अब नहीं है ना बट उसको और थोड़ा ध्यान से देखें दिखेंगा और जैसे जैसे हम आगे यह स्कूलते जाएंगे तो और डिटेल में वह बात हो पाएगे प्रस्टन उट्राया जब फीलिंग्स जो अच्छे भी हो या बुरे भी हो फीलिंग्स अगर शेर करें तो प्रस्ट्रेस लेवल कम होता है इसकी हम तुरी देड़ में बात करेंगे तो दूसरों को हम बताते है वह हमरा शुक शान्ती हम सरेंडर कर रहें उनके उपर थोपर है इसकी हम तुरी देर में बात करेंगे अब जो ग्रहकारिय के बात हो रही है उस पर थोड़ी सी बात कर लेते फिर इस पर भी आएंगे ठीक है ठीक है आप अगर ग्रहकारिय कर पाएं तो उस पर थोड़ी सी बात कर लें अबजर कर रहे हैं जब वाकिंग कर रहे हैं तो तो चिडिया है ऐसा यह एक पंची वह दोना आकर सिगर लए उनुभी कांटर ऐसा यह अबजर कर सका अभी हम अपने शरीर पर ध्यान दे रहे हैं है ना शरीर में कोई सम्वेधना उठ रही है उस पर ध्यान दे रहे हैं क्या आप देख पाए शरीर में बोडी में कुछ Unterstüt किसी ने हाथ हिलाया हो या जैसे किसी ने हाथ हिलाया हो या जैसे आप जाती हूए जैसे कोई आपको मुदलब जैसे इशारे से बात कर रहे हो बिल्कुल जैसे ऐसी घटना कल मेरे चाहंत को रही थी और में उसको पढ रहे थी तो पहले तो मैंने इसको पढ दियान गाया है जैसे उनने अदूर से ही हाथ हिलाया और मैंने स्माइल दिया, स्माइल देने के वाद ही मेरे को लगा कि मैं उसको अंदर पढ रही थी, कि देखो कुछ समय पहले, और फिर मैं अस्वादन अपने को दे रही कि थोड़े टाइम बद मेरे घर में कुछ काम हो रहा था, ये भहिया आये थे, और जो भी उसकी पीछे कि सारे संवेदना को पढ रहे थी, और फिर सांथ सांथ को मैं अपने अपको वो भी दे रही थी, अस्वादन की, देखो वो लंच पे जाननी पा रहे थे, कि इस हालात में मैंने उनको खाना खिलाया, बिचारे मतलब कितने खुश हुए होंगे, फिर ऐसी एक समाज में, द किसी ने कुछ कहा, हाथ हिलाया, उससे शरीर पर कुछ प्रभाव पढ़ा, क्या प्रभाव पढ़ा, हमारी आखों में वो इमिज बना, है ना, कि दूसरा हाथ हिला रहा है, ठीक है ना, है कि नहीं, इतना शरीर में हुआ, अब मैंने इसका आसवादन लिया, that means, जो sensation है, ज उसको मैंने टेस्ट किया, रीड किया, टेस्ट किया, फिर इसके बाद मैंने उसको कुछ अर्थ दिया, जो आपने बोला ना, कि ऐसा हो रहा है, या यह कल आए थे, यह सब हम अर्थ दे रहे हैं उसको, ठीकिन है, तो अभी यह बात हो रही है, कि जब सम्वेदना उठ रही है, तो हम उस हमारा ध्यान शरीर में शरीर पर जाए और शरीर में हो रही सम्वेदना पर जाए, और हम देखें कि यह कहां से आ रहा है, तो in this case क्या हुआ, शरीर में जो सम्वेदना उठी, वो यह थी कि आँखों में वो दृश्य हुआ, आया, है ना, मैंने उस दृश्य क पढ़ा, यह कहां से आया, बाहर से, दूसरे के विवाहर से, जो फर्स सोर्स की बात हो रही थी न, वो है, तो इतना करने की बात हो रही थी अभी, अभी आगे अर्थ हम कैसे देते हैं, उस सब पर अभी जाएंगे, ठीक है? ठीक है, बीबी, जब संबेद में को पढ़ते हैं, कहीं पर थोड़ी स्पीड भी बढ़ जाती है, कहीं पर जैसे कि सीन की तरह आती है, चली जाती है, उसको हम लोग इपोर्टेंस भी नहीं देते हैं, जैसे कि जिसको मुझे पढ़ना है, वो मैं पढ़ रही हूँ, पर क् जाती है, जिसको में स्टा कुछ पर जाती है, उसको मैं फिर उतार भी लेती है, जैसे कि मेरे अदर जो चल रहा है और शरीर में जो संबेदना उठ रही है, इसको अलग अलग करके रखेंगे, तो अच्छा रहेगा, नहीं तो फिर वो ही गढ़ब होगी, जैसे कि स्टा मे मेरे अंदर क्या हो रहा है इसको थोड़ा अलग अलग रख के देखें जब आपने शरीर में हो रही किसी समवेदना को पढ़ा तो कौन सी समवेदना वो थी उसको लिख लें समवेदना कहां मतलब यह पांच सेंसेज है ना शरीर में कुछ हम देख रहे हैं आखों के द्वार कुछ हम सुन रहे हैं कानों के द्वारा कुछ हम टेस्ट कर रहे हैं अपनी टंग के द्वारा ठीक है ना कुछ हम सून रहे हैं नाक के हल्प से कुछ हम रीड कर पा रहे हैं स्किन के उपर कॉंटाक्ट है किसी चीज से यही सब हैं समवेदना है पर हमारा ध्यान जाए जो शरीर में हो रहा है और आप देखेंगे कि बहुत कुछ हो रही है बहुत सी सम्वेरनाय हो रही है पर जैसे कि आपने कहा हम सभी को नहीं पढ़ते हमारे लिए जो इंपॉर्टन जब लगता है हम उस पर ध्यान देते हैं बागी को हम इग्नोर कर देते हैं अकसर ऐसा थी तो जब मैंने लिख लिया तो मैं करी हूं हर चीज जो हम से ही और यह जो फाइफ सेंसे से ही हम उसको सेंस कर रहे हैं और वो सारे जो जो मैं में जो घटी थो रही है शरीर के दौरान उसको महसूस कर रहे है और उसको लिख रहे है तो उसको मैं दीडी ऐसे थोड़ा सा आपने अपको भी explain करा उसको मैं आप correct कर दीजिए तो जैसे मैंने का एक जैसे हम पानी के समुंद्रे के किनारे में मैं खड़ी हूं और मेरी आखे बंद है पर वो कितनी दूर से वो लहर आ रही है उसको मैं महसूस कर रही हूं उसको मैं मतलो उसको feel कर सकती हूं कि वो महसू क्या हूई आखे तो बंद हैं वो समवेदना तो नहीं हो पाई कान खुले है कुछ आवाज आ रही होगी समुद्र के लहरों की उससे कुछ प्रभाव पड़ा कानों में है ना हाँ सुना मैं आपने उस पर ध्यान दिया उसको सुना फिर आपने अर्थ दिया कि हाँ ये हुआ है ना है तो हो सकता है कुछ गंध वहां की हो पानी के पास की जो जिससे आपकी ना फिमिलियारिटी हो आप पहले भी गए हैं उससे आपकी में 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 वो आया कि हां हम पहले भी आए अब इतना सजग होके नहीं देखा शाय लेकिन यह सब मिक्स अफ हो गया तो यह समवेदना शरीर में उठ रही है इस पर अलग ध्यान जाए यह समवेदना को जब हम पढ़ते हैं तो हमारे अंदर कुछ चलता है यह एक अलग बात है उस पर भी हमारा ध्यान आगे जाए ठ बात होगे और ध्यान देते हैं तो उससे ज्यादा फास्ट हम देख पाते हैं जस्ट प्रैक्टिस की जरुट है उसको ध्यान देने की जरुट है और बार बार रिपीटेडली अभ्यास करने की जरुट है कि कितनी जुअ के चलरी है और मेरी जो जैसे जरुट हुए हुआ है तो मतलो मैं उसको मैं मतलो सेंस कर रहें थी तो मतलम मैं आपने यह ऐस बार दे घित तो सपने में भी कोई चीज़े जो बहुत clarity से उसको पढ़ते हुए मैं आ रही थी और वो मतलब जैसे लेखे लिए जैसे आप से बात कर रही हूं सपने में भी ऐसे बात करके उस चीज़ों को पढ़के उनको आर्थ देखे फिर में बापको साथी पढ़ते हुए जब मैं आती हूं तो मुझे लगता है कि इतना awareness बढ़ जाती है और इससे लगता है कि ब्योंड उस पार भी तुम उस चीज़ों क्या sense करके मतलब जैसे यह दिवार है और मैं उस दिवार के अभी बहुत से hands raised है समय थोड़ा कम है आगे बात करेंगी यह ज़ जिदी जो यह भी इसके फाइट चल रहा है तो इसमें से जो यह तीन जो टाइप की सवेदना है यानि कि कि किसी के आवाज इस पर शौर यह से जो हम बगते और दूसरा जो है सर्दी गर्मी कुछ पातावरण में है उसको और तीसरा जो है जो हमारे शरीर के अंदर हो रहा लेकिन दो चौतह वाला पार्ट है कि हमारे जो फावशार है उसका जो सरीर पर परभाव है व ही पॉस की द् 원ляется करो मैं मैं जिसे उस संब्लेट इस प्रभाव है वह मैं नहीं पकड़ पा रहूं जो अभी कह रहे थे हैं कि साथ ट् 一 कॉ या या जो है हार्ट बीट बढ़ जाना या मैं में इंतजार करूं कि वैसी जब परिस्थी आए बहुत तीवर गुस्सा आएगा तभी तो वह पकड़ में आएगा उस समय ध्रान जाए तो वह मैं भी पकड़ नहीं पा रहा हूं जैसे मैं बैठके कोशिस कर रहा हूं लेकिन पर रहे हैं ना चरीर पर शरीर में कुछ हो रही है समवेद्ना हमने हमारा ध्यान उस पर गया हम उसको नोट कर लें और अपने आप से पूछे इसका स्त्रोथ क्या था औरीजन क्या था यह कहां से आई तो हम दीरे-दीरे इससे हमारी सजक्ता भी बढ़ेगी देखने की ज आजने करें लॅटि अदर कुछ विचार चलता है कॉंट्रेडिक्स्टन में है कुछ विरोध में चल रहे हैं अलग-अलग भाव तो जब बहुत ग्रोस लेवल पे यह ना थूल लेवल फे जब वो हमारे अंदर चलता है तभी हमारा ध्यान जाता है कभी-कभी दीरे-दीरे ऐसा होगा जैसे-जैसे हम देखते जाएंगे वैसे-वैसे हम और सुक्ष मुभाव, सुक्ष में विचार वो सब देख पाएंगे, सुक्ष में जो सम्वेदना उठ रही है अब शरीर में, उस पर भी हम हमारा ध्यान जाएगा जैसे कि अभी पंखा तेजी से चल रहा है उससे एक तरह का जो सम्वेदना होगी हम पढ़ पाएंगे जब बिल्कुल हलका बहुत हलका पंखा चल रहा है या तरह सी हवा बाहर चल रही है उससे जो शरीर पर प्रभाव पढ़ेगा वो थोड़ा अलग होगा उस सम्वेदना को शायद हम ना पढ़ें हमारा ध्यान ना जाए उस पर बट जैसे जैसे हम ध्यान देते जाएंगे वैसे वैसे ये दिखेगा कि ये सम्वेदना भी थी मैंने पहले पढ़ी नहीं तो अभी जैसे गुस्से की बात हो रहे थी या कभी डर है किसी बात से डर हुआ भै हुआ तो भी आप धीरे धीरे ध्यान देंगे शरीर पर तो दिखेगा उसका प्रभाव तो अभी कोई बात नहीं देख रहा कोई बात नहीं मतलब वह प्रैक्टिस वाली बात है और प्रैक्टिस होगी तो दिखेगा ऐसा ठीक है नमस्ति दी सब भी को नमस्ति भीया का जो यह कोस्चन था लगवाग इसी लेविल का हमारा था दिदी कि यहां तक तो हम कर पाए कि संबेदनाओं को डारेक्ट पढ़ने की जो बात है तो हम सरीर में होने वाली क्रिया पृतिक्रिया को अलग देख पाते हैं और स्वेम में होने वाली जो भाव विचार के आधार पर मुझ में जो फीलिंग्स होती है कि संबेदना के बस इसमें यह काम को थोड़ा सा आगे करने का चारती कि जो भाव है और संबेदना है उसको अलग-अलग रूप में कैसे हम देख पाए कभी-कभी संबेदना को भा आपने अभी आप जहां भी बैठे हैं अगर आपका पैर जमीन पर है सपोज आपने चपल पहनी है चपल उतार दीजे डारेक्ट जमीन पर पैर रखिये और कुछ संबेदना उठेगी शरीर में कुछ थंड़क लगेगी या जो भी है मैसूस हुआ आपको जी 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 वो सं संबेदना को आप पढ़ रहे हैं यह संबेदना शरीर में हो रही है अब अगर हमारे अंदर कुछ चल रहा है हमारे अंदर कुछ विचार चल रहा है हमारा भाव है कुछ जिसके कारण हम सुखी दुखी हो रहे हैं वो तो हमारे अंदर चल रहा है वो भाव हुआ उसको दे इस बात को और अच्छे से देखेंगे के शरीर रियाक्ट करता है या मेरे अंदर जो भाव चलता है मेरे अंदर रियाक्शन होता है और फिर उसका प्रभाव चलता है क्योंकि अगर मैं विरोध में आई तो रियाक्शन तो अल्रेडी हो रहा है मेरे अंदर फिर उस विरोध के कारण शरीर पर जो प्रभाव पड़ा उससे शरीर में संवेदना उठी वो एक दूसरी बात है लेकिन तो पहले मुझमें हुआ ना उसके कारण कुछ मैंने विहोशी में शरीर को कुछ इंस्ट्रक्शन दे दिया संकेत दे दिया और उससे तो भी करेगा जो मैं कह रही हूं लेकिन अगर हम इसके प्रती सजग नहीं है इस प्रोसेस के प्रती ऐसे लगेगा शरीर ने र थोड़ा से खुला रखें और बारीकी से देखते चलेंगे तो इस अभियास में मैं और शरीर को अलग देखते हुए जो मेरे द्वारा जो सूसना का अरदान प्रदान शरीर के लिए हो रहा है वो मैं देख वाई सबसे पहले जो आप जब बूर रहे थे कि शरीर में क्या प्रभा पड़ा तो मैं उस ताइम चावल को बॉयल कर रही और उसको पोर कर रही थी वाटर को तो वो सारी जो स्टीम है वो मेरी बॉड़ी पर पढ़ रही थी तो पहले तो मैं बहुत जल्दी रियक्ट करती थी अभी मैंने देखा कि अगर मैं उसको नहीं रीड करी और मेरा कंसेट्रेशन आपके पर है तो वो स्टीम का एफक्ट मेरे शरीर पर नहीं पड़ रहा यह सूजना का अर्दान प्रदान हुआ तो मैंने बहुत क्लारिटी से देखा और फिर उसी टाइम एक सेकेंड मैं अब वो रियाक्शन आपके अंदर नहीं हा रहा आप उस पर दिखनी नहीं जा रहा आपने कहा कि शरीर पर कुछ प्रभाव नहीं पड़ा या शरीर पर प्रभाव पड़ा संवेदना उठी लेकिन मैंने उस पर ध्यान नहीं दिया बिलकुल सही दिए ठीक है ओके बिलकु अब ही हम लोग पांच मिनिट के लिए यह जो बात हो रही है शरीर में उठ रही संवेदनाओं को पढ़ने की बाद तो शरीर में जो कोई भी संवेदना को जिसको आप पढ़ रहे हैं उस पर आपका ध्यान जाए और आप उसको यह देखें कि यह कहां से उसका सोर्स क्या है स्ट्रोत क्या है औरिजिन क्या है इस संवेदना का बस उतना ही अभी देखेंगे फाइव मिनिट्स के लिए शरीर में कुछ समवेदना उठ रही है उस पर हमारा ध्यान जा रहा है वो कहां से उठ रही है यह चार सोर्सिस की बात हुई थी बाहर से या शरीर के अंदर ही कुछ प्रोसेस है उस से या मेरे अंदर कुछ चल रहा ह है उससे तो इस पर पांच मिनिट्ट ध्यान देंगे और फिर आगे बाद करते हैं कि नमस्ते मैं नमस्ते सब्सक्राइब को तो मैं अभी जिस जो पांच मिनिट्ट सरीर में क्या-क्या चीजे उठ रही थी तो मैं उसको जिस नोट डाउन भी कर रहा था साथ में देख भी लग देखा कि जैसे जैसे कोई सम्वेदना उठ रही है वैसे वैसे मतल एक तो मैं मेरा खुद का डिसीजन एक इंवाल हो रहा है कि मैं उसको पढ रहा हूं बट इसमें मेरे मेरे को थोड़ा बहुत इसमें कन्क्यूजन हो रहा है कि कि मैं खुद पढ़ पा रहा हूं कि नहीं पढ़ पा रहा हूं, मेरा decision सामिल एक ही नहीं है, इसमें मैं ठोड़ा confused हूं भी, कि directly, क्योंकि संबेदना जैसे उठ रही है, वो तुरंत register हो जा रहा है, और वो register मैं कर रहा हूं कि नहीं कर रहा हूं, इसमें मुझे अभी doubt है, जैसे कि अभी हाथ में कुछ टिंगलिंग चैसे सेसेशन हो रहा है तो वह ऑटमेटिक मेरे सेल्फ में रिजिस्टर हो रहा है तो मैं डिसाइड करके कर रहा हूं हां मतलब यह बात वह मैं आती है कि और भी सेंसेशन उठ रही है शरीर में लेकिन वहाँ पर ध्यान नहीं जा रहा है और हम उसको प्रजिस्टर नहीं कर रहा है बट यह जो ऑटमेटिक मतलब कहीं कहीं पर सेंसेशन ऑल्लेटी हैं तो वह वो रेजिस्टर मतलब ऑटमेटिक हो रहा है मतलब मैं अभी उसको देख नहीं पा रहा हूं और सुच में अभ्यास करने की ज़रूत है मुझे तो अभी तक तो मैं इस जगह पर हूँ मैं बढ़िया जैसे जैसे आप देखते जाएंगे जैसे जैसे आप ध्यान देते होते जाएगी ऐसे आपको दिखेगा जैसे कि अभी लग रहा है ना कि सम्वेदना उठी और आटमाटिकली मैंने उसको पढ़ लिया तो यह क्योंकि बहुत जल्दी से हुआ है ना तो हम उसको ब्रेक अप करके नहीं देख पा रहें लेकिन हमारे जो देखने की शमता है न वो और सुक्ष्म हो सकती है जो शरीर में कुछ हो रहा है यह एक ब्रॉस जैसे शरीर स्थूल शरीर है उसमें जो सम्वेदना उठ रही है और उसको जब हम पढ़ रहे हैं तो हमने फटा फट पढ़ लिया एक दम लेकिन हमारी सजगता नहीं है उसके प्रती तो हमें यह द दिखा नहीं कि हमने पढ़ा लेकिन हमने पढ़ा जरूर जैसे कि आपने मेंशन किया उस समय और भी सम्वेदना उठ रही थी लेकिन कहीं ना कहीं मैंने निर्नय पूर्वक इस सम्वेदना को पढ़ा तो यह इसको थोड़ा अलग-अलग करके और बारिकी से देखने का जै जैसे जैसे हमारा ध्यान इस पर जाएगा हमारी सर्यक्ता बढ़ेगी तो दिखेगा कि हम यह देख सकते हैं ठीक है इसको कंटिन्यू रखिए बहुत अच्छा जीवा एक और जो मैं सेरिंग डखना चाहता था वो लास्ट दिन का मेरा शेरिंग रहिया था तो मेरा अच्छिप्त में मैं कुछ जो अब्जर्वेशन ताव रखूंगी तो मुझे अपने पैर की अकडम दिखाई दी फिर अचानक से मेरा कल्बना शीलता पे ध्यान गया कि आज में को दीदी के बास जाना है तो वो एक उसकी जो समेधना थी एक बटरफ्लाई टाइप कहलो वो मेरे को मैसे सुई फिर बारीश होने लगी तो बारीश की जो थंड़क आई वो मेरे को स्किन की तुरू मैसे सोने लगी तो यह दिदी मतलब है मेरा अब्जर्वेशन और कल अगर चटनी मनाई थी उसमें नीवूट जादा डल गया मेरे इसको जीप पे टेस्ट किया त अरना जी हमारे साथ बहुत पहले से जुड़ी हुई है तो आपको दिखेगा कि और और बारीकी से हम देख पाते हैं जब हम ध्यान देते रहते हैं और सब लोग जुड़े रहें और स्पेशली 10th batch मैं चाहूंगी अगर आप लोग और अच्छे से और ध्यान दे और शेयर करें तो बहुत अच्छा रहेगा तो अभी हम यहीं रोकते हैं यही एक्सराइज हम दिन भर में भी करेंगे सम्वेदनाव को पढ़ने का उनके स्त्रोत को देखने का ग्रूप में एक्सराइज डाल दिया जाएगा